हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Friends, I am Dr Anshuman Kaushal and I am working in Artemis Hospital Gurugram as a unit head and academic coordinator in department of minimally access GI bariatric and laser surgery. Friends, आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा और वो है piles या hemorrhoides, जिसको हिंदी में bawaseer के भी नाम से जाना जाता है। फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही डिस्ट्रेसिंग प्रॉब्लम है and it is quite scary too. ये बहुत भयावह या डरावनी भी है। होता क्या है कि जिन लोगों को ये प्रॉब्लम होती है piles की, उनको यूजुअली जो पहला सिम्टम आता है वो यह होता है कि वो नॉर्मली अपना सारा काम कर रहे हैं, स्टूल पास करने के लिए टॉयलेट सीट पर बैठते हैं और जब वो नीचे नज़र डालते हैं तो डर जाते हैं, क्योंकि there is a plenty amount of blood in the toilet pan. काफ़ी रेड और फ्रेश ब्लड जो होता है वो किसी को भी डरा सकता है। तो ये होता क्यों है और ये कितना सीरियस है, ये क्वेश्चंस हमारे मन में उठते हैं। साथ ही जो अनफॉर्चुनेटली जो इंटरनेट पे या जो मार्केट्स में जो लोग बैठे हुए हैं वो काफ़ी एक्सप्लॉयटेशन भी करते हैं, डराते हैं इस प्रॉब्लम के बारे में। तो हम ये जान लेते हैं कि ये दरअसल होता क्या है, क्यों होता है, किसको होता है और क्या किया जा सकता है। दरअसल हम जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, सबके जो एनोरेक्टल रीजन है, जो एनस है, उसके अंदर तीन वास्कुलर या ब्लड वेसल्स के कुशन्स होते हैं, जो एक तरह से गुच्छे समझ लीजिए, ये सब में होते हैं। लेकिन किसी कारणवश, स्पेशली वो लोग जो ज़्यादा हैवी वेट लिफ्टिंग करते हैं, कॉन्स्टिपेशन जिनको बहुत ज़्यादा रहता है, जो टॉयलेट सीट पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, मोबाइल या कोई भी आईपैड उठा के बैठ गए टॉयलेट सीट पे, अपना काम भी कर रहे हैं और लंबे समय तक बैठे हुए हैं, या कभी-कभी जेनेटिक, ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जिससे ये जो ब्लड वैस्कुलर जो पेडिकल्स हैं एनस में, उनमें प्रेशर बढ़ने लगता है और प्रेशर बढ़ने के साथ-साथ जो कॉन्स्टिपेशन के कारण जो, जो दबाव पड़ता है उससे जो आसपास का जो टिश्यू होता है वो धीरे-धीरे बाहर आने लगता है। तो शुरुआत में कुछ नहीं, सिर्फ पेनलेस ब्लीडिंग होती है। आप अच्छे भले हैं और आप सडनली आप नोटिस करते हैं कि ये इतनी ब्लीडिंग कहाँ से आ गई और आप डर जाते हैं। दरअसल जब स्टूल पास करने के टाइम पे जो प्रेशर डाला जाता है उससे इन ब्लड वेसल्स के ऊपर जो ऑलरेडी बड़ी हो चुकी हैं और उनके ऊपर की जो लेयर है उसमें थोड़ा छिल जाता है, वो उससे प्रेशर पड़ने के कारण पिचकारी की तरह ब्लीडिंग होती है या कभी-कभी ये ड्रॉप बाय ड्रॉप टपक भी सकता है।
अब क्योंकि इसमें पेन नहीं होता तो हम एकदम से परेशान हो जाते हैं। तो अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो क्या किया जाए? सबसे पहला काम तो यह है कि ये कंफर्म किया जाए कि ये piles ही है, क्योंकि एनोरेक्टम में होने वाली लगभग हर चीज़ को हम लोग piles कह देते हैं। Piles, fissure, fistula, ये सारी चीज़ें बिल्कुल अलग हैं। piles में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जो सिम्टम आता है, वो है पेनलेस, दर्द रहित ब्लीडिंग, ब्राइट रेड ब्लड का टपकना या गिरना। हाँ, इसमें पेन भी हो सकता है। अगर कॉम्प्लिकेटेड piles हैं तो इसमें pain, discomfort, irritation, itching, mucus discharge, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और आप नोटिस करिएगा कि जब आप स्ट्रेन करते हैं प्रेशर के साथ तो कुछ अंदर से कुछ टिश्यू वो भी बाहर आने लगता है। शुरुआत में ये अपने आप अंदर चला जाता है, एडवांस स्टेजेस में ये फिंगर से अंदर डालना पड़ता है, और ज़्यादा एडवांस स्टेजेस में ये बाहर ही हो जाता है, पड़ा रहता है, तकलीफ़ देता है, दर्द देता है और आप पेन्स में कराते हुए हॉस्पिटल में पहुंचते हैं। जो fissure होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, जब कटिंग या टीयरिंग पेन स्टूल पास करते टाइम, क्योंकि इसमें एक कट लग जाता है, एनल जो रिंग है उसमें एक कट लग जाता है, जिसके कारण सीवियर पेन होता है, साथ ही थोड़ी बहुत ब्लीडिंग भी हो सकती है। fistula बिल्कुल अलग चीज़ है, उसमें एक फुंसी या सुराख होता है जो एनस के आसपास कहीं भी हो सकता है, जिसमें से पस या ब्लड आता है और ये साइकिल बार बार चलती है। ये फूटता है फिर ठीक होता है, फूटता है तो फिर ठीक होता है, ऐसा चलता रहता है। तो अगर हमको ब्लीडिंग हो रही है या मस्से बाहर आ रहे हैं तो पहला काम है कि हम तुरंत किसी सर्जन से जाके मिलें। वो आपकी क्लिनिकल हिस्ट्री सुनेगा और एक छोटा सा टेस्ट करेगा, आपको वहीं पे लिटा के एक छोटा सा प्रॉक्टोस्कोप, एक मेटलिक छोटा सा ट्यूब होता है जिसे एनस में डाल के तुरंत कंफर्म कर लिया जाता है कि ये प्रॉब्लम क्या है। और इसके अलावा और कोई टेस्ट टेस्ट की ज़रूरत पड़ती नहीं है, अनलेस एग्जामिनेशन के टाइम पे ऐसा महसूस हो कि ये ब्लीडिंग कहीं और से तो नहीं आ रही। उस केस में कोलोनोस्कोपी या सिग्मोइडोस्कोपी करके कंफर्म कर लिया जाता है। तो अगर ये कंफर्म है कि ये piles ही है तो क्या किया जाए? piles की भी ग्रेड्स होती हैं, वन, टू, थ्री एंड फोर। शुरुआती अवस्था में थोड़े बहुत मस्से बाहर आते हैं, अपने आप अंदर चले जाते हैं, ब्लीडिंग होती है, इंटरमिटेंट कभी होती है कभी नहीं होती है। तो ऐसी अवस्था में normally medical treatment is sufficient. अब वो मेडिकल ट्रीटमेंट का मतलब यह नहीं है कि कोई विशेष दवाएं या कोई बहुत कोई नुस्खा या कोई जादुई टेक्निक, लेज़र या आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसका कॉन्सेप्ट समझिए। हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। पहले तो हम ये बात करते हैं कि जिन लोगों को piles की प्रॉब्लम है और शुरुआती अवस्था में है और जो कंफर्म्ड piles ही है, तो उस केस में आपको पहली चीज़ तो ये है कि उस एरिया का जो पेन और डिस्कम्फर्ट है उसका ध्यान देना पड़ेगा। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होती है sitz bath. आप इसके इसको ज़रा गूगल करके देखिएगा, आपको या यूट्यूब पे वीडियोस भी मिलेंगे कि ये कैसे किया जाता है। sitz bath में स्टूल पास करने के बाद आप एक टब में, शैलो टब में कुछ पानी जो कि ल्यूकवार्म या वार्म पानी होता है उसमें आप बैठते हैं, अपने घुटने मोड़ के बैठते हैं, जिससे एनस पानी में डूबा हुआ रहता है। इससे काफ़ी राहत मिलती है। इसमें आप पोटेशियम परमैंगनेट जो आपको बाज़ार में मिल जाएगा के एम एन ओ फोर, वो आधी चम्मच या करीब एक छोटा टीस्पून आप उसमें डाल सकते हैं और sitz bath अगर आप करेंगे तो आपको काफ़ी राहत मिलेगी। दूसरा, हॉट कंप्रेसेस, टॉवल को थोड़ा सा गर्म पानी में डाल के और उस एनस के रीजन में आप अप्लाई कर सकते हैं, उससे भी आपको राहत मिलेगी। तीसरा, लैक्सेटिव। शुरुआत में आप कोई मेडिकल लैक्सेटिव जैसे कि जो सिरप्स हैं ओवर द काउंटर वो ले सकते हैं। साथ में आपको अपना फाइबर इंटेक, पपाया, इस तरह की जो भी चीज़ें हैं वो आप अपने डाइट में रखेंगे। इससे होगा क्या कि स्टूल बहुत इमीडिएटली पास हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन नहीं करना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा देर बैठना नहीं पड़ेगा। ये सारे कारण piles के प्रॉब्लम को बढ़ाते हैं। तो अगर हम अपनी डाइट को कंट्रोल कर लें, जिसमें हम फाइबर्स बढ़ा दें, पानी का इंटेक बढ़ा दें, साथ ही वो फूड्स जो कॉन्स्टिपेटिंग हैं वो आप डिसाइड करिए। आपने देखा होगा कि किन चीज़ों से आपको प्रॉब्लम होती है, spicy food, junk food, French fries, non vegetarian food, या फिर आपका पास्ता, पिज्ज़ा, नूडल्स, ये सारी चीज़ों से कॉन्स्टिपेशन होता है, इनको अवॉइड करना होगा। इसके अलावा कुछ पेन रिलीविंग टॉपिकल क्रीम्स आती हैं जो आपको बाज़ार में मिल जाएंगी आपके डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे, उनको रेगुलरली आप लगा सकते हैं। एलोवेरा जेल लगा सकते हैं, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो अगर हम कारणों को कंट्रोल में कर लें तो इस चीज़ से बचा जा सकता है, जिससे प्रोग्रेशन को रोका जा सकता है। नॉर्मल वॉकिंग, एक्टिविटी, एक्सरसाइजेज भी इससे भी हेल्प होती है। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं। अगर मान लीजिए piles के सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा तकलीफदेह हैं, ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो उस केस में हमको मेडिकल हेल्प लेनी ही पड़ेगी। अगर सिम्टम्स ज़्यादा लंबे चल गए, पाँच सात दिन से भी ज़्यादा चल गए, तो उस केस में दो ऑप्शंस हैं। Option number one, laser. Laser का अच्छा रोल है hemorrhoides को ट्रीट करने में। हालांकि इस तरह की जो दावे हैं उससे बचें कि सौ परसेंट और दस मिनट में और उसके बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगा, सब हो जाएगा, नहीं। एवरी पेशेंट इज़ डिफरेंट, तो आपका जो डॉक्टर आपको समझाएगा उस हिसाब से आप आगे चलें, शॉर्टकट्स ना ढूंढें। लेज़र की जो टेक्निक है वो दस से पंद्रह मिनट की है। मैं काफ़ी लेज़र के सर्जरीज़ करता हूँ। इनफैक्ट एक जो हमारी जो रिसर्च है जिसमें हमने लेज़र और stapler की दोनों पद्धतियों से hemorrhoides को किया और उनको कंपेयर किया, वो एक रेप्यूटेड अमेरिकन जर्नल में पब्लिश भी हुआ है, चाहे तो आप उसको देख सकते हैं, मैं लिंक दे दूंगा। तो लेज़र एक ऑप्शन है, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, जिसमें कि एक डायोड लेज़र के फाइबर से piles के ऊपर एक बीम डाल के उनको श्रिवल करवा दिया जाता है। दूसरी जो टेक्निक है जिनमें जिनके मस्से ज़्यादा बाहर आ रहे हैं या जो कॉम्प्लिकेटेड piles हैं, उस केस में stapler की जो प्रोसीजर है वो की जाती है। आप मेरे वीडियोस में पुराने में देख सकते हैं ये कैसे होता है। इसको देख के डरने की ज़रूरत नहीं है, ये पेनलेस है, ये अंडर एनेस्थीसिया होता है, 10 से 15 मिनट लगते हैं और success rate is close to 98 to 99 to 100%। इसमें वो सारा टिश्यू ही निकाल दिया जाता है जो piles को ब्लड सप्लाई कर रहा होता है, साथ ही piles को ऊपर हिच कर दिया जाता है जिससे वो नीचे स्लाइड नहीं होते। इन सब चीज़ों के बाद आपको अपनी जो डाइट और लाइफस्टाइल मैनेजमेंट है उस पर विशेष ध्यान देना होगा। सही टाइम पे खाना, इरेगुलर जो ईटिंग हैबिट्स हैं, जो जंक फूड है, गलत टाइम पे खाना है, वो अवॉइड करिए। फाइबर्स बढ़ा दीजिए। आप इसबगोल वगैरह भी ले सकते हैं। पपाया, पपीता बहुत ही अच्छा नेचुरल लैक्सेटिव माना जाता है, वो ले सकते हैं। पानी खूब पीजिए। अल्कोहल से दूर रहें, वो डिहाइड्रेशन कराता है जिससे कॉन्स्टिपेशन होता है। तो इस तरह की चीज़ों से आप अगर अपनी लाइफस्टाइल को मैनेज करेंगे तो इस चीज़ से बिल्कुल बचा जा सकता है। तो आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि piles की प्रॉब्लम क्या है, क्यों होती है और साइंटिफिकली हम इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के खाने से ये गायब नहीं होगी, ये आपकी जो हैबिट्स हैं उनको चेंज करने से फ़ायदा होगा। साथ ही अगर प्रॉब्लम अक्यूट है तो शुरुआती अवस्था है तो डेफिनेटली आप इन चीज़ों से बच सकते हैं। अगर एडवांस है तो वेट करने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत अपने आप को ट्रीट कराएं। You should not live with this problem forever. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगली बार जल्दी ही मिलता हूँ आपसे किसी दूसरी इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए।